लेकिन लोगतंत्र का चोता इस्ता मीडिया है मीडिया को भी राउल गांदी से सीख लेनी चाहिए दिया जाता बीएस्पी देवंदर जो पुनुआमा हमले में मस्ट्रमाइंड था पता नहीं वो आज कहा है ये गांदी मेदान के अंदर जो इशो गेलोजी और हमारे प्रद अंदर मोधी सरकार ने कदम उटाया है जिस तरह की हिटलर साही का उन्होंने प्रिचे दिया है जिस तरीके से उन्होंने अपने एक दलाल मित्र गोतम अडानी को बचाने के लिए राउल गांदी का इस्तेमाल किया है उसके खिलाब हवाज उटाने के लिए ये कारीकरता सम पिलन रखा गया है यह लोग वो समय भूल रहे हैं जिस समय इंद्रागांदी की परचांड सरकार थी और उस सरकार के अंदर विपक्ष नाम का कोई इंसान मौजूद नहीं था तो इंद्राजी ने अपने निर्वाचित करवाया और उनकी सोच थी कि एक सोच लोगतंत्र को जिन्दा रखने के लिए मजबूत विपक्ष का होना बहुत जरूरी होता है लेकिन यह लोग इंद्रागांदी की उस बात को भूल रहे हैं और इंद्रागांदी के ही पोते को लोग सभा की सदिस्ता से आतो हाथ जिस तरीके से इन्होंने अटाया है उनकी लोग सभा की सदिस्ता जो खतम करी है वो लोगतंत्र को खतम करने का एक कदम है इन्होंने आतो हाथ उनके बंगले को भी खाली करने का नोटिस दिलवाया है जिस तरीके से गुजरात के एक चि निकल वाया और उस पैस लेकर 24 गंटे के अंदर लोकसवा अधियक्स ने राउल गांदी की सदिस्ता निरेस्ट कर दी ऐसा हिंदुस्तान के इत्यास में पहली बार हुआ है कि एक राउल गांदी से ये लोग गबरा गए हैं जिस तरीके से भारिक जोड़ो यात्रा के अंदर अपार जन समर्तन मिला था उस अपार जन समर्तन से गबरा कर और लोकसवा के अंदर राउल गांदी जिस प्रभावी तरीके से अपनी बात रख रहे थे लगातार के अंदर सरकार को कट गेरे में खड़ा कर रहे थे तो के अ सब्सक्राइब है कोई भी वेक्ति लोगतांत्रिक तरीके से बात नहीं रखे और अगर वो बात रखता है तो उसको देश विरोधी कोशित कर दिया जाए आज मीडिया भी डरा हुआ है मीडिया को पर बैंकर दबाव है मीडिया के लोग सच लिगना चाहते हैं लेकिन लोदी सरकार लिगने नह टाये जाता है लेकिन लोग Tanp elkaar का चोटाइस्ता मीडिया मीडिया को भी राउल गांधी से सीff लेनी चाहिए डरो आमाद्र चाहिए और मेडिया को भी मिशियोध करते हैं और इस तरह की खबरे मेनुप्लेट कर वाते हैं कि जनता कन्फूज हो जाती है ये धर्म की बाते चलो आते हैं एक बार नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था कि जनता जब अपना हक मांगने लग जाती है तो शाशक को धर्म का जेंडा आगे कर देना चाहिए शायद नेपोलियन बोनापार्ट की बात को याद रखते हैं नरंदर मोद्य रमिशा यही कर रहे हैं कि जूँ जनता जागरू होती है जूँ बेंगे गैस की बात करती है जूँ बिजली की बात करती है जूँ गोतम अडानी की बात करती है तो ये दरम का जेंडा लेकर इन मेडिया वालों को पर दमा बनते हैं और तरते की खबरे चलवाते हैं उसे हिंदुस्तान की जनता थोड़ी कन्फ्यूज हो जाती है क्योंकि हिंदुस्तान के लोग भूलते बहुत जल्दी है अच्छी बातों को बहुत जल्दी भूल जाते हैं सो बाते आप अच्छी कर दो और एक कोई बुरी हो जाए तो सो बातों पर पानी फेर देते हैं इसलिए हर गर के अंदर आज टीवी के रूप में बारती जनता पार्टी का एजेंट मौजूद है आप टीवी का कोई भी चैनल चला जो उस पे हिंदुस्तान के किसी भी घर में जाके देख लो हमेंसा ऐसी खबरे चले ही जाती है कि जैसे लगता है इस देश का रक्षा केवल नरंदर मोदी है और बाकी दिलों के लोग देश के खिलाब है देश के विरोधी है वो जो बोल रहा है जूट है जबकि ऐसा कुछ नहीं है बाकी लोग जो बोल रहा है वास्ते में सच है उनकी बात को दबया जा रहा है यूँआ रोजगार मांगता है तो उनको पुर लाटियां बरसा ही जाती है जो नेता को यवाज उटाता है तो उनको जेलों में बंद किया जाता है आज किसी भी सरकार को देख लिए ये विपक्स की उनके उपर हमेशे टार्गेट होता है मुझे एक सीडिया से प्रिशन का आप उतर दीजिए 2014 से लेकर अभी 2023 चल रहा है हिंडुस्तान के अंदर ऐसा क्या हो गया कि हिंडुस्तान के किसी भी बीजे पी नेता के घर पे ना सीडिया पहुची है ना एडी पहुची है ना उनको इस्तानी पुलिस में कोई पूस्तास के लिए बुलाया है करनाटिक के अंदर एक गाड़ी बरेवे नोट करनाटिक सरकार के मंत्री के घर पे ब्राम दोते है उनकी ख़बर को दबा दिया जाता है जमो कुश्मीर के अंदर अमी सा का दोस्त और नरंबर मोदी की फोटू है उस वेक्टिक के परिवार के साथ जो मिश्टर पटेल जो अभी पकड़ा गया है उसके पास जैड सुरक्सा थी बिल्कुर फर्जी तरीकी से हो जमो कुश्मीर में गोंब रहा था लेकिन मजाले मीडिया के किसी भी अकबार में उसकी ख़बर चापी हो कभी नहीं चापी अगर ऐसा काम कॉंगरेस के किसी नेता के हाथों हो जाता तो हाथों आथ उनको पाकिस्तान कनेक्शन दिखा कर देश विरोधी कोसित कर दिया जाता बीएस्पी देवंदर जो पुलुमा मां हमले में मस्टर माइंड था पता नहीं हो आज कहा है पुलुमा मां हमले के अंदर 300 के जी RDX कहां से आया आज तक पता नहीं चला क्योंकि ऐसी खबरें दबा दी जाती है और ये खबरें और इस तरह के कांड ये खुद करते हैं इसलिए ये आयों लोगों से में आवान करूंगा कि आने वाले दिनों के अंदर हमें तन मन दन से चाहे हमारे खुद का टिकट करना पड़े खुद का खाना खाना पड़े हमें दिल्ली पहुचना और प्रतियक भत्ती अन्ये साथियों को ले कर पहुचे और मीडिया के लोगों से भी में निविदन करूंगा कि आप डरो मत सच लिको सच लिकोगे तो सविधान बचेगा और लोगतंत्र बचेगा और आने वाली पीड़ी आपको याद रखेगी धन्यवाद जय हैंद जय बारत